नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह, आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. नए सवेरे की तरफ बढ़ चुके हैं आज और मुंबई में आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं। कल फिर मुंबई में रहेंगे। मुंबई के लोग जो भी मिलना चाहते हैं, अपने कुंडली को लेकर के ज्योतिषी कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं, कैरियर को लेकर काउंसलिंग करवाना चाहते हैं, बच्चों के कैरियर को लेकर के उहापोह की स्थिति है, सही निर्णय पर नहीं पहुंच पा रहे, वो भी मिल सकते हैं। और ख़ास तौर पर जो पति पत्नी आपसी तालमेल की कमी के कारण अपने दाम्पत्य जीवन के सुख का आनंद नहीं ले पा रहे हैं, उनका भी हम स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। बिल्कुल चिंता ना करिए, कुछ नहीं करना है। अपना नाम, शहर का नाम, मतलब जैसे मुंबई में मिलना है तो मुंबई और अपना नाम लिख करके भेज दीजिए nine five six zero double four seven triple zero और nine nine one zero two nine one eight five zero, nine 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 zero two four zero nine nine पर। हाँ तो भैया, आज के राशिफल में क्या है, पूरा दिन किस तरह की खबरें आएंगी, सारी जानकारी जल्दी से हम आप तक पहुंचाएंगे। शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की। सबसे पहले आज का पंचांग। फाल्गुन माह शुक्ल पक्ष पंचमी तिथि है, चंद्रमा मेष में आ चुके हैं, नक्षत्र अश्विनी रहेगा, शुक्ल योग सुबह ग्यारह बज के अठारह मिनट तक, तदनुसार दिनांक 28 फरवरी दिन शुक्रवार। शुक्रवार को राहु काल सुबह साढ़े दस से बारह तक। राहु काल में नए शुभ काम बिल्कुल नहीं किए जाते। गोली काल का समय सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक। कर डालिए जो मर्जी कर डालिए। शुरुआत करेंगे अब आज के भविष्यवाणी की। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि के बारे में बताएं, लेकिन उससे पहले हम बता देते हैं आज के ग्रहों का हाल। सूर्य बुध kumb राशि में रहेंगे, शुक्र मीन राशि में अभी संचरण कर रहे हैं कल तक, कल दोपहर तक। चंद्रमा मेष में, राहु मिथुन राशि में, बृहस्पति मंगल केतु धनु में है और मकर का शनि रहेगा। केतु के नक्षत्र में अश्विनी नक्षत्र, केतु का नक्षत्र आज के महादशानाथ के रूप में केतु माने जाएंगे, जिसकी केतु की महादशा होगी। आज का दिन ऐतिहासिक है, उसके लिए बेहद पॉजिटिव रहेगा। मेष राशि, पढ़ाई में उठापटक, मन थोड़ा सा विचलित रहेगा, कुछ अज्ञात आशंकाओं से ग्रसित रहेंगे। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में रुकावट दूर होगी। प्राइवेट सेक्टर के लिए वाहन का सुख और कुछ नई नौकरी के चांसेस। सरकारी क्षेत्र में उठापटक ज़्यादा रहेगा, सरकारी क्षेत्र की स्थिति अच्छी नहीं है। आज लव लाइफ और मैरिड लाइफ बैलेंस रहेगा। मैरिड लाइफ में रिश्ते में मधुरता रहेगी, पत्नी के साथ घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा, संतान का सुख मिलेगा। लव लाइफ में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है, लव लाइफ बहुत अच्छी नहीं है।
शाम तक आते आते कुछ स्थिति सामान्य हो सकती है। स्वास्थ्य की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी आज। दवाओं का सेवन कम होगा, ऊपर से आज कुछ विशेष फ्रेशनेस फील करेंगे। उपाय क्या करना है आज? भगवान श्री गणेश का ध्यान करके उनके चरणों में एक दूर्वा का टुकड़ा अर्पित कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? ज़्यादा दूसरे के काम में हस्तक्षेप नहीं करना है। नीला रंग शुभ है। छप्पन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। आगे बढ़ते हैं वृषभ राशि। मन प्रसन्न रहेगा, काम में आज मन लगेगा, पढ़ाई अच्छी चलेगी। व्यापार में रुकावट आ सकती है, बिजनेस में धन का आज लॉस हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर के लिए आज वाहन सुख, शादी की बात फाइनल हो सकती है। बॉस आज चेंज हो रहे हैं। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए थोड़ा सा टफ सिचुएशन रहेगा, वर्कलोड बढ़ सकता है। स्वास्थ्य में भी कुछ दिक्कत रहेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, रिश्ते में आज शुभता रहेगी। पत्नी के साथ वैचारिक विषमता दूर हो जाएगी। लव लाइफ, शादी की चर्चा जोरों शोरों से है। आज वृषभ राशि की कन्याओं की शादी तय हो सकती है। उपाय क्या करना है बताएंगे। स्वास्थ्य बता देते हैं। आंखों की दिक्कत थोड़ी बहुत दिखाई देती है, साथ ही साथ चेस्ट में कंजक्शन थोड़ा सा रहेगा, थोड़ा सा हैवी फील कर सकते हैं। प्रयोग आपके लिए, अगर आपकी राशि वृषभ है तो 28 फरवरी के दिन छोटा सा प्रयोग करना है। राइट, राइट हैंड की लिटिल फिंगर के नाखून में थोड़ा सा सरसों का तेल लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? किसी स्त्री का अनादर नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत 59। मिथुन राशि, 28 फरवरी शुक्रवार, दिन अच्छा है, रुके कार्य बन जाएंगे। आज मानसिक प्रसन्नता रहेगी, पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से लाभ के अवसर बनेंगे। बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा आज, लाभ कम हो पाएगा। प्राइवेट सेक्टर में थोड़ा सा तनाव महसूस करेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति बहुत अच्छी है, सरकारी क्षेत्र में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। सरकारी क्षेत्र में कुछ विशेष लाभ होगा। दाम्पत्य जीवन में शुभता बनी रहेगी, एक दूसरे का सानिध्य पसंद करेंगे। दाम्पत्य जीवन में बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। लव लाइफ जबरदस्त है, लव लाइफ में किसी तरह की उलझन नहीं है। मानसिक शांति मिलेगी लव लाइफ में। शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज थोड़ा सा लूज मोशंस अर्थात पेट डाइजेशन प्रॉब्लम रहेगा। बैक अर्थात कमर की समस्याओं में आज उलझेंगे। मिथुन राशि की महिलाओं के लिए कुछ गायनी प्रॉब्लम्स हो सकती है। प्रयोग के तौर पर मिथुन राशि वालों को क्या उपाय करना चाहिए? माँ दुर्गा का ध्यान करिएगा।
ओम ह्रीं दुम दुर्गायै नमः। क्या नहीं करना है आज? आज किसी बड़े बुजुर्ग से बहस नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए स्लेटी, भाग्य प्रतिशत 64। कर्क राशि, दिन अच्छा है, अपनों का सानिध्य मिलेगा, पढ़ाई खूब अच्छी करेंगे, शिक्षा में आई बाधाएं दूर हो जाएंगी। व्यापारिक नुकसान हो सकता है, बिजनेस में कुछ प्रॉब्लम आएगी, पार्टनरशिप आज टूट जाएगी। प्राइवेट सेक्टर में अनुकूलता रहेगी, वाहन का सुख मिलेगा, शादी के बाद टाल दीजिएगा। दाम्पत्य जीवन में बताएंगे हम। सरकारी क्षेत्र के बारे में बता देते हैं, आज नौकरी में प्रमोशन के चांसेस रहेंगे। दोपहर के बाद किसी तरह के धन के लेन देन में आज उलझ सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में उलझनें बढ़ रही हैं, संतान को लेकर के कुछ तनाव की स्थिति बनी हुई है। पारिवारिक टकराव आज बढ़ सकता है, देवर देवरानी, जेठ जेठानी आदि के साथ। कर्क राशि दिनांक 28 फरवरी दिन शुक्रवार। आज का दिन एक और मुश्किल पैदा कर सकता है। अगर आपकी राशि कर्क है तो बिल्कुल सावधानी के साथ एक बात पर ध्यान दीजिएगा, कभी भी लव लाइफ को लेकर के इनसिक्योर फील ना करिएगा, यही आपके लिए घातक हो जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज कर्क वालों के लिए शुगर थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज क्या उपाय करना चाहिए? आज पीपल के नीचे एक दिया जला दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? अपने राज किसी से रिवील नहीं करने हैं। ग्रे कलर शुभ है, 50% का भाग्य आपके साथ है। सिंह राशि, काम में आ रही बाधा दूर हो जाएगी, पढ़ाई अच्छी करेंगे, आज टीचर्स आपसे प्रसन्न रहेंगे, व्यापार बेहतरीन चलेगा, अकस्मात धन प्राप्ति की संभावना बनती है। आज का दिन नए व्यापार को एक्सटेंड कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ मुश्किलें दिखाई देती हैं। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ उलझन, तनाव बढ़ रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए आज समय अनुकूल रहेगा, प्रमोशन के चांसेस बन रहे हैं, धन का लाभ होगा, शादी की बात फाइनल हो सकती है। आज दाम्पत्य जीवन में तनाव कम हो रहा है, वकीलों पर खर्च कम होगा, आज सेटलमेंट के चांसेस हैं। लव लाइफ स्थिति यहाँ पर भी बहुत अच्छी है। आज कुछ अच्छी पार्टी पर जा सकते हैं, डेट पे जा सकते हैं, एक दूसरे को पसंद कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में सिंह राशि वालों को थोड़ा सा क्रोध पर अंकुश रखना होगा, बीपी बहुत फ्लक्चुएट करेगा। आज सांस की दिक्कत भी हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए आज? भगवान श्री हरि विष्णु को ध्यान में करके आज किसी जरूरतमंद को कुछ मीठा आदि दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? काला रंग नहीं पहनना है। गुलाबी की शुभता है। आज अड़सठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, काम खूब अच्छा चलेगा आज, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में किसी तरह की बाधा नहीं, कोई अवरोध नहीं। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत दूर हो जाएगी, व्यापारिक दृष्टिकोण से उन्नति के संकेत हैं। प्राइवेट सेक्टर के लिए बहुत शुभ संकेत दिखाई देता है, नई नौकरी की संभावनाएं बनती हैं। आज बॉस प्रसन्न रहेगा, धन का लाभ होगा, शादी की बात फाइनल स्टेज तक जाएगी।
सरकारी क्षेत्र वालों के लिए समय अनुकूलता का पर्याय बन रहा है। हर लिहाज से आज पॉजिटिविटी है। कन्या राशि वालों के लिए संकेत बड़े पॉजिटिव हैं। सरकारी क्षेत्र में आज मधुरता है, बॉस भी खुश हैं, बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। दाम्पत्य जीवन में कुछ उलझनें दिखाई देती हैं भैया, दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा नहीं है, तनाव की स्थिति बनी हुई है। दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के बीच में किसी अन्य का हस्तक्षेप बढ़ रहा है। आज लव लाइफ अच्छा है, रिश्ता बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट फील देगा। आज एक दूसरे को पसंद भी करेंगे और समझेंगे भी। स्वास्थ्य के मामले में कन्या राशि वालों के लिए किसी तरह की दिक्कत नहीं है, बहुत मधुर संबंध रहेगा। एक दूसरे को बहुत क्लोजली आप पसंद करेंगे और सॉफ्टली एक दूसरे का सानिध्य प्राप्त करेंगे। अब स्वास्थ्य में किसका सानिध्य? शुभता का और आपकी सोच का। भाई सोच से ही हमारा हेल्थ खराब होता है, कुछ भोग भी होते हैं। कन्या राशि वालों के लिए 28 फरवरी को उपाय क्या करना चाहिए? आज का दिन किसी को चावल का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? जल्दीबाजी में कोई निर्णय मत लीजिएगा। काला रंग शुभ है, इकहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, दिन अच्छा है, रुके कार्य बन जाएंगे, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में आई बाधाएं दूर होंगी, शिक्षा क्षेत्र में कुछ बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। व्यापार में कुछ नुकसान की संभावना बनती है, लेकिन मतलब निवेश मत करिएगा, बाकी तो चलता रहेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए वाहन का सुख मिलेगा आज। नई नौकरी के प्रयास सफल होंगे। कार्य क्षेत्र में तनाव कम होगा। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए अनुकूलता है, बॉस प्रसन्न रहेंगे, जिम्मेदारी मिल सकती है, आज कुछ बड़ा कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, रिश्ते में आई बाधा दूर होगी। आज हर लिहाज से बेहद सकारात्मक सोच लेकर के चलेंगे। अगर आपकी राशि तुला है, लव लाइफ के लिए आज थोड़ा सा टफ सिचुएशन है, ज़्यादा उलझन बढ़ सकती है। लव लाइफ की स्थिति संकेत अच्छे नहीं है। आज आप सोचेंगे कुछ हो कुछ जाएगा तो क्या कर सकते हैं आप। स्वास्थ्य के मामले में दिन अच्छा है, पुरानी बीमारियों से मुक्ति मिलेगी, मानसिक प्रसन्नता रहेगी, तनाव कम होगा। उपाय क्या करना चाहिए? तुला राशि वालों के लिए आज सरसों के तेल का दिया घर से पश्चिम दिशा में जला दीजिएगा। क्या नहीं करना है? लाल रंग अवॉइड करना है। आसमानी रंग की शुभता है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, गजब का दिन है, खूब मन लगाकर पढ़ेंगे, नुकसान से बाहर आएंगे। पढ़ाई में उन्नति होगी। नई जगह जा सकते हैं, एडमिशन ले सकते हैं। व्यापारिक दृष्टिकोण से लाभ के अवसर बनेंगे। बिजनेस में आ रही बाधा दूर होगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से बहुत प्रमोशन होगा आपका। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आज अनुकूलता रहेगी। नौकरी में प्रमोशन के चांसेस हैं। रुके धन की प्राप्ति होगी। विदेश से अवसर मिल सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए वाहन का सुख मिलेगा। दाम्पत्य जीवन भी बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य में सुधार होगा। खूब मन लगा करके आज प्रमोट होंगे। बॉस भी प्रसन्न रहेंगे। दाम्पत्य जीवन में लाभ के अवसर बन रहे हैं। दाम्पत्य जीवन में आज हर प्रकार की शुभता मिलेगी। लव लाइफ थोड़ा सा टफ रहेगा। लव लाइफ में समय अनुकूल नहीं है। लव लाइफ में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। सेपरेशन की नौबत आ रही है। बहुत क्लोजली सेपरेट हो जाएंगे आज। क्या उपाय करना चाहिए? वृश्चिक राशि वालों को आज बताएंगे, पहले स्वास्थ्य बता देते हैं। पेट की दिक्कत है आज, हार्ट की प्रॉब्लम रहेगी। आज उपाय के तौर पर एक कटोरी में चीनी और आटा लेकर के किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, बड़बोलापन नहीं दिखाना है। पीला रंग शुभ है। बहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनुराशि, शिक्षा क्षेत्र में लाभ के अवसर बनेंगे आज। नई जगह पर एडमिशन हो सकता है, पीजी चेंज कर सकते हैं। व्यापारिक लाभ के अवसर हैं। बिजनेस में आ रही बाधा दूर हो जाएगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से उन्नति के संकेत मिल रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए धनुराशि में वाहन का सुख मिलेगा। शादी की बात फाइनल हो सकती है। धनुराशि वालों के लिए रुके कार्य बन जाएंगे। विदेश में आज नौकरी के लिए जा सकते हैं। धनुराशि, दिनांक 28 फरवरी, government sector tough situation है, बहुत अच्छा नहीं है। कुछ नुकसान की संभावना बनती है। थोड़ा सा अपने आप पर ध्यान दीजिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। रिश्ते में मधुरता है। दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। आज रिश्ता बहुत सोफिस्टिकेटेड वे में चलता रहेगा। लव लाइफ के लिए धनुराशि वालों को थोड़ा सा क्रोध पर अंकुश रखना होगा। आज सेपरेट की सेपरेशन की नौबत आ सकती है। बिल्कुल ऐसे छत्तीस का आंकड़ा। लव लाइफ को लेकर के आज संवेदनशील रहिएगा। शादी की चर्चा टाल दीजिएगा। नए प्रपोजल्स आज एक्सेप्ट नहीं करना है। स्वास्थ्य के मामले में हार्ट की प्रॉब्लम रहेगी। शुगर थोड़ा सा बढ़ सकता है। उपाय क्या करना चाहिए धनुराशि वालों को आज? आज हल्दी का दान करना शुभ होगा। किसी बच्चे को पाठ्य पुस्तक भी दे सकते हैं। क्या नहीं करना है आज? अपने राज किसी को बताने नहीं है। बादामी रंग शुभ है। इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, पढ़ाई अच्छी कर लेंगे आज। आज मन लगेगा। कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। कोई नई कोचिंग या संस्थान चुन सकते हैं। व्यापार अच्छा है। बिजनेस में रुकावट दूर हो रही है। धन का लाभ हो रहा है। कोई निवेशक मिल सकता है। प्राइवेट सेक्टर के लिए मुश्किलें हल हो जाएंगी। दोस्त मददगार साबित होंगे। महिला मित्र का मदद मिलेगा। एचआर आज आपसे खुश रहेगा। सरकारी क्षेत्र में नुकसान की संभावना बनती है। आज पैसा कहीं फंस सकता है। जमीन जायदाद में निवेश के लिए दिन ठीक नहीं है। दाम्पत्य जीवन में कुछ उलझनें बढ़ रही हैं, लेकिन पत्नी का साथ दोपहर के बाद मिलने लग जाएगा। लव लाइफ टफ सिचुएशन से बीत रहा है। आज मीटिंग डेटिंग कैंसिल कर दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में समय अनुकूल है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। उपाय क्या करना चाहिए आज?
नमक एक चुटकी लेकर सर से तीन बार उल्टा वारें, किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, दूसरों पर भरोसा नहीं करना है। हरा रंग शुभ, चौंसठ प्रतिशत का भाग्य। kumb राशि, पढ़ाई के मामले में दिन अनुकूल रहेगा। शिक्षा क्षेत्र में आई बाधाएं दूर हो जाएंगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए अनुकूलता रहेगी। आज प्राइवेट सेक्टर में प्रमोशन के चांसेस है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए मुश्किलें आ सकती है। सरकारी क्षेत्र में आज कुछ तनाव की स्थिति आपके साथ बनी हुई है। व्यापार में नुकसान भी हो सकता है, बड़े रिस्क टालने पड़ेंगे। ट्रांसपोर्ट आदि का अगर व्यापार है तो आज आपको शनिदेव की गुस्से का शिकार होना पड़ेगा। सरकारी क्षेत्र में बॉस के साथ उलझनें बढ़ रही हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, रिश्ते में मधुरता है। आज आज शादीशुदा कपल्स कुछ उपहार का आदान प्रदान कर सकते हैं। संतान को लेकर के बड़ा सहज महसूस करेंगे। लव लाइफ सो सो रहेगा। लव लाइफ में किसी तरह की बाधा नहीं आएगी। सानिध्य अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में थोड़ी सी दिक्कत है, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है, घुटने में तकलीफ हो सकती है। kumb राशि, उपाय क्या करना है आपके लिए? आज एक रोटी में कुछ मीठा रख करके किसी ज़रूरतमंद को या जानवर को खिला सकते हैं। क्या नहीं करना है? गुस्से में कोई फैसला नहीं लेना। भूरा रंग शुभ है, ब्राउन कलर, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य। अंतिम राशि मीन, रुका कार्य बन जाएगा। पढ़ाई में आज उन्नति होगी। शिक्षा क्षेत्र में बाधाएं दूर हो रही हैं। शिक्षा क्षेत्र में लाभ के अवसर बन रहे हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज बेहतर महसूस करेंगे, लिहाजा बिजनेस अच्छा चल जाएगा। रिस्क लेना भारी नहीं पड़ेगा। आज रिस्क लिया जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर के लिए मुश्किलें हैं। आज आपके जीवन में प्राइवेट सेक्टर में जो अगर नौकरी करते हैं तो थोड़ा सा अपने आप को लो प्रोफाइल में रखना आपके लिए शुभ रहेगा। कहीं नई जगह अप्लाई करना ठीक नहीं है। आज सरकारी क्षेत्र वालों के लिए तनाव की स्थिति कम हो रही है। शादी की बात हो सकती है। दाम्पत्य जीवन में शुभता मिलेगी। आज पैचअप की संभावनाएं हैं। आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा। लव लाइफ बेहतर है। आज प्रयास किया जा सकता है। मीन राशि वालों के लिए शुक्र आज अंतिम दिन है, कल परिवर्तित हो जाएंगे, मेष में आ जाएंगे। तो मीन राशि वालों के लिए आज के दिन को प्रॉपर कैश करने की आवश्यकता है, जितना कैश कर सकते हैं बस यही आप ध्यान दीजिएगा। उपाय क्या करना है, स्वास्थ्य बता देते हैं। स्वास्थ्य के मामले में शुगर अब कंट्रोल रहेगा, लाभ के अवसर बनेंगे, दवाओं पर से खर्च कम होगा। प्रयोग के तौर पर छोटी इलायची सरसों के तेल में स्पर्श करके कपूर से कहीं घर के बाहर जला दीजिएगा। क्या नहीं करना है, ब्लैक कलर अवॉइड करना है। लाल रंग की शुभता है। इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके सानिध्य में है। तो भैया 28 फरवरी, फरवरी महीने का लगभग अंतिम दिन, कल आखिरी दिन रहेगा। आज जितना कैश कर सकते हैं शुक्र को कैश करें। भाग्याक्षर हम बताएंगे, लेकिन ये भी बता देते हैं कि मुंबई में आज और कल दो दिन और हमसे मुलाकात कर सकते हैं। नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं स्क्रीन पर। किसी भी नंबर पर आप व्हाट्सअप करें, मुंबई अपॉइंटमेंट लिख करके, और मिलने का समय सुनिश्चित करें। बढ़ेंगे आगे, आज के भाग्याक्षर की तरफ चलते हैं।
मेष छाक्षर वृषभ था, मिथुन घाक्षर कर्क रा, सिंह हाक्षर कन्या ख, तुला छोटा उ अक्षर वृश्चिक टा, धनु ता अक्षर मकर चा, kumb रा अक्षर मीन प। छोटा सा था असर पूरे दिन का, 24 घंटे का। सक्सेस की हथेली में जल लेना है, सीधे हाथ की, जिसे राइट हैंड कहते हैं, और उल्टे पांव पर गिरा लेना है बिना मोजा पहने। छोटा सा प्रयोग, लेकिन लाभ के बड़े भारी भारी से अवसर। Thank you so much. फटाफट अंदाज में जाना आपने पूरे दिन का हाल। आज ज्योतिष जरा हटके में बताएंगे कि क्या राहु आपका पीड़ित है। देखना ना भूलिएगा ठीक 11 बजे ज्योतिष जरा हटके। फिलहाल के लिए अनुमति दीजिएगा। आपके अच्छे दिन की, शुभ दिन की हम मंगल कामना करते हैं। नमस्कार।